हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Pratiksha Tripathi. इस लेसन में मैं आपको PHP coding part one, मतलब मैंने ऑलरेडी PHP का coding आपको बेसिक coding बताया मेरे पिछले लेसन में, ये इसका कंटिन्यूशन पार्ट है। जिसे मैंने आपको पहले ही बताया है कि मैं आपको सिर्फ और सिर्फ coding के बारे में ये लेसन में बताऊंगी, क्योंकि बेसिक सिंटैक्स पढ़ना आप ऑनलाइन भी पढ़ सकते हैं, लेकिन coding के बारे में छोटी-छोटी इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस जो होती है, जो रूल्स है, जो हमें फॉलो करना होता है, उसके बारे में मैं आपको इस वाले लेसन में, ये सारे लेसन्स, ये पूरे कोर्स में आपसे शेयर करूंगी। तो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले जिसे मैंने आपको लास्ट लेसन में बताया कि एक PHP का सिंटैक्स कैसे होता है, कमेंट्स कैसे डिक्लेयर करते हैं, वेरिएबल्स का स्कोप कितना होता है। ना आपने देखा होगा कि मैंने इको स्टेटमेंट यूज़ किया है, इको, तो तब मैंने आपको नहीं बताया था कि इको क्या होता है, बट इस वाले लेसन में मैं आपसे शेयर करूंगी कि इको स्टेटमेंट हम क्यों यूज़ करते हैं। तो आप कंफ्यूज हो जाओगे कि हम कुछ, हम नॉर्मली हर एक programming में हम प्रिंट स्टेटमेंट यूज़ करते थे, बट इसमें इको हम क्यों यूज़ करें, ठीक है। तो हर एक स्टेटमेंट का एक अपनी वैल्यू होती है, तो हमें ये पता होना चाहिए कि वो स्टेटमेंट हमें क्यों यूज़ करना है। तो इको स्टेटमेंट का बेसिक काम क्या होता है, हमें हमारा आउटपुट प्रिंट करना। तो हम एक नॉर्मल जैसे हेलो वर्ल्ड का प्रोग्राम लिखते हैं और हम लिखते हैं hello hello echo hello world, तो वो मुझे जो भी मेरा डेटा रहेगा वो प्रिंट कर देगा, आउटपुट में मुझे वो शो करेगा। जैसे मैंने इसमें यूज़ किया है कि मैंने क्या किया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने वेरिएबल डिक्लेयर किया है। क्या होता है वेरिएबल, मैंने पहले ही बताया आपको कि वेरिएबल को आइडेंटिफाई करने, पहचानने के लिए हम लोग डॉलर का यूज़ करते हैं। तो डॉलर जहाँ पे भी लिखा है मतलब वो एक वेरिएबल है। तो मैंने वेरिएबल डिक्लेयर किया है text one P H P, text two A B C, X is five, Y is four. और मैंने क्या किया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसको प्रिंट किया है dollar text two, okay and this. तो हम जो भी इको स्टेटमेंट में लिखते हैं वो हमारा वैल्यू ऑन स्क्रीन आउटपुट में हमारा वो वैल्यू आ जाता है। तो हम डायरेक्टली स्टेटमेंट भी पास कर सकते हैं या हम वो वेरिएबल भी पास कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने वेरिएबल पास किया है जो भी मैंने डिक्लेयर किया है। तो डॉलर एक्स डॉलर वाई मतलब क्या, जो भी एक्स और वाई में वैल्यू रहेगी वो प्रिंट हो जाएगी। Five plus four that will, उसका आउटपुट क्या आएगा, नाइन। तो या तो मैं लिखूं आउटपुट इज नाइन और मैं लिखूं एक्स प्लस वाई, तो मेरा वैल्यू सेम होगा, डिपेंड करता है यूजर पे। पर आप नीचे देखो प्रिंट का स्टेटमेंट दिया है। मैंने आपको इस स्लाइड में बताया है कि इको क्यों यूज़ करना चाहिए और प्रिंट क्यों यूज़ करना चाहिए। हम PHP में इको क्यों यूज़ करते हैं, तो आप देख सकते हैं PHP में आपने प्रिंट स्टेटमेंट अगर यूज़ किया है तो हेलो वर्ल्ड प्रिंट किया है और बहुत सारी लाइनें प्रिंट की है। अब इसका डिफरेंस क्या होता है, सबसे पहले चीज़ जो कि इम्पोर्टेंट है, इको जो होता है और प्रिंट दोनों एक ही काम कर रहा है। आप देखो तो दोनों आउटपुट ही शो करता है, बट बहुत डिफरेंस है।
पहला डिफरेंस ये है कि इको का कोई रिटर्न वैल्यू नहीं होता है, वो कुछ रिटर्न नहीं कर रहा है। जो आपने बोला वो प्रिंट कर देगा। अगर आपने बोला dollar x plus y print करो तो वो वही प्रिंट करेगा, उसका कोई रिटर्न वैल्यू नहीं होता। इस इको की कोई रिटर्न वैल्यू नहीं होती। आपने बोला एक्स और वाई प्रिंट करो तो वो प्रिंट कर देगा। प्रिंट में क्या होता है, प्रिंट स्टेटमेंट की रिटर्न वैल्यू होती है। तो अगर आपने कुछ प्रिंट किया तो वो वन वैल्यू देगा, अगर आपने कुछ प्रिंट नहीं किया तो वो जीरो वैल्यू देगा। मतलब वो कुछ ना कुछ रिटर्न करता है, ठीक है। तो इको रिटर्न नहीं करता है कोई वैल्यू, प्रिंट करता है। दूसरी चीज, इको में हम एक ही पैरामीटर पास कर सकते हैं, मल्टीपल नहीं। पैरामीटर का मतलब क्या होता है, एक ही बार में वो एक ही काम करेगा। जैसे आपने देखा इस, ये एक ही पैरामीटर मैंने पास किया है डॉलर टेक्स्ट वन, दूसरे लाइन में मैंने दूसरा पैरामीटर पास किया है, तो एक ही बार में एक ही पैरामीटर पास करेगा। प्रिंट में ऐसा नहीं होता है। प्रिंट में आपको चाहिए आप सारे पैरामीटर एक साथ दे दो, वो कर देगा। तो यही दोनों डिफरेंस होता है इको और प्रिंट में। इको का पहला क्या है कि वो कोई रिटर्न नहीं करता है वैल्यू, प्रिंट करता है। और आपका मल्टीपल पैरामीटर, बहुत सारे पैरामीटर्स, बहुत सारी चीज़ें इको में पास नहीं हो सकती, एक बार में एक ही चीज़ पर प्रिंट कर देता है। और इको फास्ट भी है क्योंकि बहुत सारी इसको वैल्यू प्रिंट नहीं करनी होती है, तो यही डिफरेंस होता है। दूसरी चीज़ डेटा टाइप्स। डेटा टाइप्स बहुत इंपॉर्टेंट प्ले करता है coding में, क्योंकि ये पता करते हैं हम कि कौन सा टाइप है। सबसे इम्पॉर्टेंट काम PHP हमारा क्यों ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है, क्योंकि इसमें लूजली टाइप होता है। लूजली टाइप मतलब क्या होता है, लूजली टाइप मतलब इसमें डेटा टाइप के पहले हमें कोई टाइप डिक्लेयर नहीं करना पड़ता है। जैसे मैंने लिखा dollar x is equal to hello world, तो हम ऐसे ही डिक्लेयर करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने कोई डेटा टाइप यूज़ नहीं किया है, या मैंने नहीं बोला उसको कि अच्छा ये मेरा स्ट्रिंग वैल्यू है। जैसे हम लोग नॉर्मली java में कैसे करते हैं, int ten, integer ten, float two two twenty four point one, float a, ऐसे हम डिक्लेयर करते हैं। हमें पहले डेटा टाइप बताना पड़ता है फिर वेरिएबल। बट PHP में ऐसा कुछ भी नहीं है। PHP में हम हम सीधा क्या कर सकते हैं, हम सीधा वैल्यू डिक्लेयर कर सकते हैं। हम इसमें पहले टाइप डिक्लेयर नहीं करते, इसलिए इसको हम बोलते हैं लूजली टाइप, ठीक है। तो इतने तरह के डेटा टाइप्स हमारे PHP में होते हैं, स्ट्रिंग, इंटीजर। इसका एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे शो किया है कि what are ये क्या क्या होते हैं। स्ट्रिंग जैसे आपको सबको पता है, कोई भी मुझे वैल्यू पास करनी है, हेलो वर्ल्ड समथिंग, तो ये स्ट्रिंग में आ जाता है। इंटीजर मतलब number twenty four, one two three four.
फ्लोट मतलब क्या होता है? ऑल्सो कॉल्ड एज डबल, जैसे 24.1, 22.2, पॉइंट जहाँ डेसिमल आ जाता है। बूलियन मतलब कंडीशन ट्रू और फॉल्स। एरे मतलब एक ही टाइप के ऑब्जेक्ट्स हम लिख सकते हैं। कलेक्शन बनाना है, एक एक बार में नहीं प्रिंट करना है, एक साथ प्रिंट करना है। ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट का यूज़ क्या होता है? ऑब्जेक्ट का मतलब यहाँ पे ये होता है कि देखो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है कि ऑब्जेक्ट डेटा टाइप क्या स्टोर करता है, डेटा एंड इंफॉर्मेशन, कि वो डेटा वो मुझे कैसे प्रोसेस करना है, ठीक है, तो इसलिए यूज़ होता है। फिर नल, नल मतलब क्या होता है? नल मतलब एम्प्टी नहीं होता है। नल मतलब सपोज मैंने कोई वेरिएबल डिक्लेयर किया पर मुझे उसकी वैल्यू नहीं डिक्लेयर करनी है, वो ब्लैंक है, तो वो नल हो जाता है। और रिसोर्सेज का एक कंसेप्ट है बहुत बड़ा जो कि मैंने आगे लेके लेसन्स में लिया है। तो ये एक एग्जाम्पल मैंने शो किया है जो कि तुम्हारे सारे डाउट्स क्लियर कर सकते हैं आप सबके, कि PHP में स्ट्रिंग कैसे पता चलेगा कि ये स्ट्रिंग है, डबल कोट्स या सिंगल कोट्स। तो या तो सिंगल कोट्स रहेगा या तो डबल कोट्स रहेगा, तो मतलब क्या होता है वो स्ट्रिंग है, ठीक है। स्ट्रिंग मतलब क्या होता है कि वो डबल कोट्स में रहेगा वैल्यू। फिर आप ये देख सकते हैं ये इंटीजर हो गया, ये फ्लोट हो गया, ये डबल हो गया। अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट चीज वेरिएबल डंप, ये फंक्शन हम क्यों यूज करते हैं, सबसे क्यों हम यूज करते हैं? जैसे कि अब हमारे सिस्टम को तो पता नहीं है क्योंकि हमने डिक्लेयर नहीं किया है कि ये स्ट्रिंग है, आ, ये इंटीजर है या ये वो है, तो हमको ये बताने के लिए कि ये इंटीजर वैल्यू है या ये डबल वैल्यू है या ये फ्लोट वैल्यू है, हम क्या करते हैं, हम वेरिएबल डंप का यूज़ करते हैं, ठीक है। हम किसका यूज़ करते हैं, वेरिएबल डंप। तो वेरिएबल डंप क्या करता है कि it will return the value and the data type. कि जैसे अगर मुझे पता लगाना है कि डॉलर एक्स का वैल्यू और डेटा टाइप क्या है, मुझे नहीं पता, मुझे किसी ने कोड दे दिया है, मैं इसको रन कर रही हूँ, मुझे मालूम नहीं है कि इसका रिटर्न ये कौन सा डेटा टाइप है, डॉलर एक्स मतलब ये वाली वैल्यू क्या है। तो अगर मैं वेरिएबल अंडरस्कोर डम और जो भी वेरिएबल के बारे में मुझे पता करना है वो लिखती हूँ, तो वो मुझे क्या रिटर्न करेगा कि ये स्ट्रिंग टाइप है, ये वैल्यू क्या है, स्ट्रिंग टाइप। और मैंने यहाँ पे लिखा डॉलर वाई तो वो बताएगा इंटीजर टाइप, उसकी वैल्यू है 45। जेड किया तो फ्लोट वैल्यू है 2.8। तो इसलिए मुझे वेरिएबल डम का फंक्शन का यूज होता है। फिर स्ट्रिंग्स क्या होते हैं, स्ट्रिंग्स में देखो एक एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे लिया है कि बहुत तरह के स्ट्रिंग्स हो सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने स्ट्रिंग के बहुत सारे फंक्शंस का यूज़ किया है कि अगर मैं एक स्ट्रिंग यूज़ कर रही हूँ तो मैं कौन-कौन से फंक्शंस यूज़ कर सकती हूँ। जैसे कि हेलो है, तो अब मुझे सपोज इसका लेंथ अगर मुझे काउंट करना है कि इसके अंदर कितने कैरेक्टर्स हैं, मतलब इसका लेंथ कितना है, कितने, कितना लंबा है ये स्ट्रिंग, तो स्ट्रिंग लेंथ आप देख सकते हैं। ये इनबिल्ट, इनबिल्ट फंक्शंस होते हैं। इनबिल्ट मतलब ऑलरेडी रहता है सिस्टम में, हमें सिर्फ इसको इंपोर्ट करके यूज़ करना होता है। पर अगर मुझे काउंट करना है कितने वर्ड्स है तो string underscore word underscore count.
अगर मुझे वर्ल्ड को रिवर्स करना है, ठीक है, D L R O W करना है तो स्ट्रिंग रिवर्स। अगर मुझे इसकी पोजीशन फाइंड करनी है कि वर्ल्ड की पोजीशन क्या है तो स्ट्रिंग पॉज। अगर मुझे रिप्लेस करना है कि हेलो डॉली को रिप्लेस करो हेलो वर्ल्ड से, तो ये ऑलरेडी डिफाइंड रहता है, हमें सिर्फ इसको यूज करना होता है। तो thank you आप सबका ये वीडियो देखने के लिए। I hope कि आपको ये वीडियो समझ में आया हो। आप अपने फीडबैक दे सकते हैं, कोई आपको सजेशन, प्रॉब्लम या आपको कोई सोल्यूशन चाहिए तो अभी आप मुझे कमेंट में देख सकते हैं। आप मेरा वीडियो लाइक करें और सबको फॉरवर्ड करें जिनको भी PHP coding के बारे में जानना है। Thank you so much.